नमस्कार किसान भाइयों, आप सभी लोगों का स्वागत है हमारे चैनल Good Crops में। किसान भाइयों, आज की वीडियो में बात करने वाले हैं आलू की ए टू z जानकारी के बारे में। आलू की खेती कब करें और कैसे करें, जुताई कैसे करना चाहिए, अनुकूल समय के साथ साथ उन्नत किस्मों के बारे में बात करेंगे जो अधिक से अधिक उपज उत्पादन देंगी, और तापमान कैसा होना चाहिए, आलू की सफल खेती करने के लिए मिट्टी कैसी होनी चाहिए, ये सारी जानकारी आपको इस वीडियो में मिल जाएगी। किसान भाइयों, आप लोगों से एक रिक्वेस्ट है कि अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं और सबसे पहले बात करते हैं अनुकूल समय की। इसके लिए अनुकूल सुटेबल समय है अक्टूबर और नवंबर माह, लेकिन एग्जैक्ट टाइम की बात करें तो आप 1 नवंबर से लेकर 20 नवंबर के आसपास इसकी बुआई कर सकते हैं। यह काफ़ी परफेक्ट टाइम है। आलू की फसल के लिए मिट्टी मतलब कि सॉइल कैसी होनी चाहिए, तो रेतीली भूमि, पीली मिट्टी, काली दोमट मिट्टी, इसके साथ साथ लाल मिट्टी में भी आलू की सफल खेती की जा सकती है। और मिट्टी के पीएच मान की बात करें तो 5 से 6 पीएच मान सबसे बेस्ट माना जाता है, लेकिन आप 5.5 से लेकर 7.5 तक की पीएच मान वाली मिट्टी में आलू की फसल ले सकते हैं। और इसके साथ साथ उत्तम जल निकास की व्यवस्था भी होनी चाहिए। अब बात आती है आलू की फसल के लिए जलवायु और तापमान कैसा होना चाहिए। तो आप लोगों को पता ही है कि आलू एक ठंडी जलवायु की फसल है, मतलब कि इसके लिए 15 डिग्री सेल्सियस से लेकर 30 डिग्री सेल्सियस तापमान उपयुक्त होता है। आलू की फसल के लिए खेत की तैयारी, तो सबसे पहले हमें मीडियम जुताई करने वाले हल कल्टीवेटर से 2 से 3 जुताई करनी है और खाद उर्वरक के रूप में जुताई करते समय 2 ट्राली गोबर की खाद प्लस 30 किलोग्राम जिप्सम का भी प्रयोग करना है। इन दोनों को पूरे खेत में बिखेर कर रोटोवेटर से एक जुताई कर देनी है। और जब पोटैटो प्लांटर से आप आलू की बुआई कर रहे हो तो उसी के साथ साथ 12 किलोग्राम नाइट्रोजन, 32 किलोग्राम फास्फोरस तथा 16 किलोग्राम पोटास भी खेत को देनी चाहिए। इससे आप आलू की फसल से अच्छा उत्पादन प्राप्त कर सकते हैं। आलू की उन्नतशील किस्में, किसान भाइयों हम आपको उन्हीं वैरायटी के बारे में बताएंगे जिससे अधिक से अधिक उपज उत्पादन प्राप्त किया जा सकता है। तो नंबर 1 पर आती है कुफरी पुखराज, जो कि फसल तैयार होने में 90 से 95 दिनों का समय लेती है और इसकी उपज उत्पादन क्षमता 160 क्विंटल मतलब कि 16 टन होती है।
नंबर दो पर आती है कुफरी बादशाह, जो कि फसल तैयार होने में 110 दिनों का समय लेती है और उपज उत्पादन 120 क्विंटल होता है। नंबर तीन पर आती है कुफरी हिमसोना। तो कुफरी हिमसोना पंचानबे दिनों की वैरायटी है और इसकी उत्पादन क्षमता 125 क्विंटल होती है। किसान भाइयों, अगर आप अपनी फसल को स्वच्छ और हष्ट-पुष्ट देखना चाहते हो तो आपको बीज उपचार करना जरूरी है। इसके लिए हमें BASF कंपनी की झैलोरा फफूंदनाशक से बीज उपचार करना है। 10 से 12 लीटर पानी में 200 ml झैलोरा को घोलकर और इससे आप लगभग 12 से 15 क्विंटल आलू को उपचारित कर सकते हो। अब बात आती है खरपतवार की रोकथाम की। तो आलू की फसल में कई प्रकार के खरपतवार उगते हैं। खरपतवार की रोकथाम के लिए आलू की बुआई के बाद और अंकुरित होने से पहले ही आप प्री एमरजेंट हार्बिसाइड मैट्रीब्यूजेन 70% डब्ल्यू पी को 100 ग्राम 200 लीटर पानी में घोलकर इसका स्प्रे कर दें। और एक बात का ध्यान जरूर दें कि आपको इसका स्प्रे आलू की बुआई के दो दिनों के अंदर ही करना है। तो किसान भाइयों, आपको ये वीडियो कैसी लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए और आलू की फसल की आगे की जानकारी प्राप्त करने के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। चैनल को सब्सक्राइब करने से आलू की आगे की जानकारी आप तक पहुंचाई जाएगी। तो वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक भी कर देना। राम राम किसान भाइयों, मिलते हैं अगली वीडियो में।